नमस्कार, SILK TV पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं हूं सत्यम। मैं पूरे पंचायत, पूरे ग्रामीण क्षेत्र का भ्रमण कर रहा हूं। panchayatchunav होने वाला है और इसको लेकर मैं हर एक जनप्रतिनिधि की आवाज़, हर एक जनता की बात आप तक पहुंचाता हूं। आज मैं जगदीशपुर प्रखंड के जगदीशपुर पंचायत में मौजूद हूं और मेरे साथ बातचीत में मौजूद हैं यहां की वर्तमान मुखिया ममता शाह। इनसे बात करेंगे इनका पिछला कार्यकाल कैसा रहा, इस चुनाव में इनके मुद्दे क्या क्या हैं, कौन कौन से ऐसे विकास कार्य हुए जो इनके कार्यकाल में हुए और कौन कौन से ऐसे विकास कार्य, निर्माण कार्य अब भी होना बाकी हैं। तो सबसे पहले तो मैडम आपका स्वागत है हमारे SILK TV पर चैनल पर। मैम, चूंकि आप एक कार्यकाल, पिछले कार्यकाल आप मुखिया थी, इस कार्यकाल इस बार फिर आपने चुनाव में नॉमिनेशन करवाया है, कलम दवात आपका चुनाव चिन्ह है। मैं जानना चाहता हूं कि पिछला कार्यकाल पाँच साल का आपका कैसा रहा, विकास कार्य, निर्माण कार्य आपका कैसा रहा, आप अपने काम से संतुष्ट हैं या फिर नहीं हैं?
नहीं, मैं तो अपने काम से संतुष्ट हूँ। बाकी जनता मेरे काम को देख रही है। पिछले पंद्रह साल में जो मुखिया जी बने और मैं पाँच साल में जो विकास की है वो जनता के सामने है, वो जनता इस पर निर्णय देगी। बाकी तो हम तो अपने काम को जो देख करे हैं वो तो सारा जनता ऊपर देख रही है।
अच्छा, panchayatchunav होता है तो कहीं ना कहीं हर एक इंसान के दिल में होता है कि यहाँ पर जात पात या समुदाय को लेकर वोट बट जाएगा या फिर खाना पानी इसको लेकर भी वोट बटता है। आपको क्या लगता है कि panchayatchunav में जात पात और समुदाय कुछ अहम भूमिका निभाता है या फिर लोग विकास देखते हैं?
नहीं, सिर्फ विकास देखते, जात पात के नाम पे कोई वोट नहीं पड़ती है। जनता आपकी कार्यकर्नी देखती है, आपकी विकास देखती है, आपने जनता के लिए क्या सपोर्ट किया, तो इस आधार पे वोटिंग होती है।
मैम देखिए, पाँच साल आप मुखिया थे आपके पंचायत के, आपने बताया कि अपने कार्यकाल से हम संतुष्ट हैं, तो कोई एक ऐसा विकास कार्य या निर्माण कार्य आप बताइए जो कि जनता को भी उम्मीद नहीं थी और आपने कर दिखाया। ऐसा कोई विकास कार्य, ऐसा किसी चीज़ का जीर्णोद्धार जो आपके प्रखंड के लिए, आपके पंचायत के लिए एक पत्थर की लकीर साबित हुई।
मेरा एक लक्ष्य था कि हमारे पंचायत की जनता शिक्षित हो, इसके लिए हमने पुस्तकालय जीर्णोद्धार किए। उसमें बच्चे लोग को बहुत ही सुविधा होगी पढ़ने लिखने के लिए, जो किसी मुखिया के बस की नहीं थी। पंद्रह साल के बीच में भी एक बहुत सारे बच्चे इस मैटर को रखे, लेकिन कोई मुखिया जी इनको सोल्यूशन नहीं किया। हमने इसका सोल्यूशन निकाला और उनका जीर्णोद्धार करके पुस्तकालय का निर्माण किया।
मतलब पुस्तकालय पंचायत में था पर वो गिरा ढन।
गिरा हुआ था, हाँ, पूरा डैमेज था। वहाँ बैठने की, रहने के, पुस्तकालय की जो बुक का व्यवस्था नहीं था, वो हमने किया। इससे बच्चे लोग भी संतुष्ट हैं।
और भी वहाँ के गार्जियन भी बहुत ज़्यादा संतुष्ट है।
हाँ, क्योंकि अगर ग्रामीण क्षेत्र में पुस्तकालय का होना कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है और अहम बात है। शिक्षा तो को लेकर आजकल भी गांव में बहुत सारे अभियान चलाए जा रहे हैं। सरकार भी चाहती है कि ग्रामीण क्षेत्र में भी साक्षरता दर बढ़े और आपने अपने क्षेत्र में पुस्तकालय का जीर्णोद्धार करवाया, ये तो बहुत ही सही और बहुत ही अच्छी बात है पंचायत के लिए। और एक बात मैं मैं जानना चाहूँगा, आप महिला हैं, महिला सीट रिजर्व है आपके पंचायत में, पिछले कार्यकाल भी आपने मुखिया पद को संभाला, इस बार आप फिर नॉमिनेशन करवाए हैं, तो घर परिवार को देखते हुए प्रचार करना, प्रसार करना, जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि होने के नाते अपने जनता का, अपने वोटरों का, हर एक वर्ग का समस्या सुनना, उसका निदान करना, ये सब चीज़ कितना आसान या मुश्किल है?
थोड़ा तो मुश्किल था ही, लेकिन चूंकि मेरा ये भावना थी कि हम जनता की सेवा करें, समाज की सेवा करें, ये दोनों के बीच को हम रास्ता निकालें। हम अपने घर को भी समय दिया और समाज को भी समय दिया, और मेरे से जितना बन पड़ा यथासंभव हमने कोशिश किया। आगे भी कोशिश करेंगे कि हमारे समाज में जो पंचायत में जो छूट गई है वो विकास को हम आगे को, को ले जाएंगे।
मतलब कि पूरा पिछले पाँच साल के कार्यकाल के दौरान या फिर अभी प्रचार प्रसार में आपको महिला होने के नाते कहीं कुछ खास समस्या देखने को नहीं मिला?
महिला ने ऐसा तो नहीं, थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है, लेकिन वो प्रॉब्लम को निदान निकालते हुए लोग आगे बढ़ते हैं, वैसे हम भी नहीं बढ़ा।
अच्छा मैडम, देखिए, जो भी विकास कार्य रहा होगा या फिर सड़क नाला या जो भी आम समस्या होती है, जैसे गली गली सड़क का निर्माण, बिजली पानी, वो जो भी विकास कार्य होगा, एक कार्यकाल काफ़ी होता है कुछ हद तक विकास करने के लिए। इस चुनाव में आपका क्या मुद्दा है? शिक्षा, स्वास्थ्य, क्या मुद्दा है? शुद्ध पेयजल सबसे बड़ी समस्या है, तो आपका इस चुनाव में क्या मुद्दा है?
नहीं, सबसे बड़ी समस्या शुद्ध पे, जब तक मनुष्य पानी शुद्ध नहीं पिएगा वो स्वस्थ नहीं रहेगा, स्वस्थ नहीं रहेगा तो शिक्षित भी नहीं होगा। हर कामला स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है मनुष्य के, इसलिए पानी पर मेरा मेन फोकस है। मैंने इस बात को पहले भी रखा, आगे भी इसको सुधार की कोशिश कर रहे हैं और सुधार करेंगे इस बात को लिए हम।
क्या ऐसा काम रह गया या कौन सा ऐसा विकास कार्य रह गया आपके नज़र में जो आप पिछले कार्यकाल में अपनी जनता को नहीं दे सके, वो काम पूरा नहीं हो सका या अटका रह गया, और इस कार्यकाल में यदि आपके वोटर आपको मौका देते हैं तो आप सबसे पहले उन सभी विकास कार्यों पर ध्यान देंगी? ऐसा कुछ काम जो आप बताना चाहें अपने दर्शकों को।
पहले तो आपको हम बता चुके हैं कि हमने पानी पर मेन बहुत बड़ा फोकस है, वो चीज़ बहुत कोशिश की है हमने, फिर भी अधूरा रह गया, हम मानते हैं इस बात को। मेरा मेन फोकस उसी पर रहेगा, पानी पे।
बाकी आपके पंचायत में सड़क या फिर स्वास्थ्य, इन सभी चीज़ों की क्या स्थिति है?
वो तो जनता देख रही है हमने क्या किया है, पिछले पंद्रह साल में क्या हुआ है, ये तो जनता के सामने है, मेरे बोलने का शब्द नहीं है।
अच्छा, आपने पिछले कार्यकाल को दस में से कितना अंक देंगी आप?
ये तो अंक तो जनता निर्धारित करेंगी ना कि हमने क्या किया है, उनके सामने रखा हुआ है काम, ये तो अंक उनको देना है, बाकी तो मेरे कार्य करनी है। बाकी आगे भी वोट करेंगे तो उनका और भी विकास होगा, मेरे यही लक्ष्य है।
आप अपने अंतिम सवाल और सबसे अहम, सबसे छोटा सवाल कि आप अपने वोटरों से, आप अपने जनता से क्या अपील करना चाहते हैं?
जनता से मेरा यही अपील है कि आप हमें वोट करें, बाकी आपके साथ हम पाँच साल पूर्ण रूप से अपने आत्मनिर्भरता के साथ काम किया है, आगे भी करेंगे। आपकी समस्या का, हर समस्या का आपके साथ हम खड़े रहेंगे। इस कोई नहीं, जात पात से कोई मतलब नहीं है हमारे समाज के लिए।
जात पात समुदाय से ऊपर उठ।
हमारे पंचायत की जनता सब मेरी ही है, सबको लेकर चलना है। मेरा जात पात से कोई भावना नहीं है, विकास को रखना है, मेन मुद्दा विकास का है।
जगदीशपुर पंचायत आया हुआ था मैं, यहाँ पर देख रहा हूँ कि पंचायत चुनाव की सरगर्मी आपको हर एक जगह देखने को मिलेगी। जो भी जनप्रतिनिधि हैं वो जनसंपर्क अभियान में पूरे जोर के साथ लगे हुए हैं। जगदीशपुर आया हुआ था मैं, यहाँ पर जनसंपर्क अभियान बहुत जोर शोर से चल रहा है। हर जनप्रतिनिधि अपने जीत को लेकर बहुत ही अच्छे तरीके से जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। पर बात यहाँ पर ये रुकती है कि क्या पंचायत में या फिर ग्रामीण स्तर पर उस तरीके से विकास हो पा रहा है। इन सभी चीज़ों को हम आप तक पहुँचाएंगे, दिखाएंगे। फिलहाल हम आपको दिखा रहे हैं कि जो जनप्रतिनिधि इस बार चुनाव में अपना किस्मत आजमा रहे हैं उनका क्या मुद्दा है। हमारे साथ वर्तमान मुखिया थी जगदीशपुर पंचायत की और इनसे हमने बात किया क्या मुद्दा रहेगा चुनाव में, इन सभी चीज़ों पर नज़र डाला। आप हमारे साथ बने रहिए SILK TV पर। यदि ये video आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यदि ये video आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।